दोस्तों नमस्कार, मैं हूं केसरी पांडे और आप देख रहे हैं अनकट CrimeCoverage. दोस्तों दरअसल हर एक परिवार के लिए एक बेहतर सुरक्षा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। परिवार चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो या फिर किसी भी एरिया में क्यों ना रहता हो, लेकिन उसके लिए सुरक्षा जो होती है वो सबसे पहले चाक चौबंद होनी चाहिए। लेकिन अगर आपके घर का मुखिया ही ऐसा हो जो अपने बच्चों की फ़िक्र ना करे, जो अपने बेटी की इज्जत को दांव पे लगाने के लिए आमादा हो, उसके लिए आप क्या ही कर सकते हैं। लेकिन ज़रूरत है तो बच्चों को भी अवेयरनेस की ज़रूरत है, तो परिवार के लोगों को एक ऐसा माहौल बनाने की जिससे परिवार का हर एक आदमी, हर एक मेंबर सुरक्षित हो सके। दोस्तों आज की जो सच घटना मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसमें आप जब सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से लोग अपने घर में अपने बच्चों के ही सिक्योरिटी पे फोकस नहीं करते हैं और ज़बरदस्ती उनको अपने दोस्तों के हवाले कर देते हैं। ये जो घटना मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे एक आदमी होता है, उसकी बेटी को उसके ही दोस्त उसके बेडरूम से ज़बरदस्ती उठा ले जाते हैं और लगातार उस बेटी के साथ आठ महीने तक लगातार गलत काम होता रहता है और बेटी चीखती है, चिल्लाती है, वो हर संभव कोशिश करती है कि काश वो बच जाए, लेकिन वो नहीं बच पाती। दरअसल दोस्तों ये जो मैं आपको घटना बताने जा रहा हूँ ये त्रिवेंद्रम की है, जो कि साउथ इंडिया में पड़ता है। त्रिवेंद्रम में दरअसल एक आदमी होता है, ये बहुत ही ज़्यादा कैजुअल आदमी होता है, शोबाजी वाला आदमी। इसको अपने दोस्तों के साथ लगातार पार्टीज़ में जाना, घर पे दारू की पार्टीज़ अरेंज करना और इस तरीके से अपने दोस्तों के घर पे बुलाना कि जैसे इनके दोस्तों का ही घर है। हालांकि अच्छी बात है, अगर आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है लोगों के साथ, उनको घर पे बुलाना या घर पे जाना या पार्टी करना कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन ऐसी सिचुएशन में जब आपकी बीवी, आपकी बेटी आपके घर पे हो और अपने दोस्तों से अपनी बेटी को आप इन्वॉल्व करा रहे हो, बार-बार उनके साथ अकेले भेज रहे हो, तो ये कहीं ना कहीं सिक्योरिटी पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क होता है और बेटी की इज्जत को ध्यान में रखना बाप की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। दोस्तों ये जो बेटी होती है ये सोलह साल की होती है। ये सोलह साल की लड़की पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट, बहुत ही ज़्यादा अच्छी और एक अच्छे संस्कारों वाली बच्ची है। इसने अपने बाप को न मालूम कितने बार आगाह किया कि पापा आप जो ये अपने दोस्तों के यहाँ पिलाते हो, दारू पार्टी अरेंज करते हो, हमारे घर में सिर्फ तीन कमरे हैं, दो कमरे आपने ऑक्यूपाई कर रखे हैं, एक कमरा सिर्फ मेरे लिए है। और जब भी अपने दोस्तों के आप बुलाते हो, ये दोस्त हमेशा मेरे ऊपर एक पैनी नज़र रखते हैं, हर चीज़ में तिरछी निगाह से मुझे देखते रहते हैं, मुझे इशारे करते रहते हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता, पापा अपने दोस्तों को घर पे मत बुलाओ। बाप पहले तो बेटी की बाप बात को सुनता है और उसको बहुत तेज़ी के साथ डांट देता है कि चुप रह, तू ये बनावटीपन अपने पास रख। लेकिन हकीकत ये थी कि बनावटीपन बेटी में नहीं थी, बनावटीपन थी तो वो सिर्फ बाप में थी। दोस्तों जो रवीश होता है, ये बाप जो मैं बात कर रहा हूँ, इसका नाम होता है रवीश।
ये रवीश जो होता है ये एक दुकानदार होता है। दुकानदार किस चीज़ का था? ये एक फ़ोटोग्राफ जो होता है, फ़ोटो शूट करने की दुकान थी इसकी। वीडियो कैमरास थे इसके पास, फ़ोटोज़ थे और हमेशा शादी की पार्टीज़ में जाता था, कॉन्ट्रैक्ट लेता था और कोई भी ऐसा फंक्शन जहाँ पे अगर फ़ोटोग्राफ़र की ज़रूरत होती तो आसपास के लोग इसको इनवाइट करते और ये वहाँ पे जाके फ़ोटोग्राफ लेता। जब ये फ़ोटोग्राफी करने जाता वहाँ भी ये औरतों से, महिलाओं से छेड़खानी करता और इसकी इसी हैबिट की वजह से लोगों ने, आस पड़ोस को लोगों ने इसको अपने घर पे इनवाइट करना बंद कर दिया था। लोगों को लगता था कि ये फंक्शन में आएगा, लड़कियों से, औरतों से फ़ोटोग्राफी के नाम पे छेड़छाड़ करेगा और उनकी बेइज्जती होगी और इस वजह से इस आदमी का धंधा बिल्कुल चौपट हो चुका था। अब जब पैसे नहीं होते तो दिमाग काम करना लगभग कम कर देता है, उसके पास ऑप्शन नहीं रहते और यही हुआ इस रवीश के साथ। जब इसका काम बंद हो गया तो दोस्तों को हमेशा अपने घर पे इनवाइट करता कि आप लोग पार्टी अरेंज करो मेरे लिए, मुझे दारू की ज़रूरत है, मुझे इस समय नशे की ज़रूरत है। क्योंकि जो एक दारूबाज, एक नशाबाज होता है, उसको टाइम टू टाइम खाना मिले ना मिले ना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पानी मिले ना मिले कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उसको नशे वाली चीज़ें ज़रूर चाहिए। और यही होता है इस रवीश के साथ। रवीश के दोस्तों का इसके घर पे आना जाना शुरू हो जाता है और आना जाना इस कदर बढ़ जाता है कि पार्टी बिल्कुल खुलेआम पे डीजे बजा के, गाना बजा के घर में माहौल बनता, रात के एक एक दो दो बजे तक पार्टी चलती। रवीश की बीवी का ऑलरेडी जो है निधन हो चुका था, घर में सिर्फ दो ही लोग थे, रवीश और उसकी बेटी। बेटी के लाख मना करने के बावजूद भी रवीश ने इन चीज़ों को मना नहीं किया, इग्नोर नहीं किया। अब धीरे धीरे ये जो बेटी होती है चौदह साल से पंद्रह साल की हो जाती है, पंद्रह साल से सोलह साल की हो जाती है और बिल्कुल वो वो बड़ी दिखने लगती है, वो जवान दिखने लगती है। सोलह साल की लड़की भले ही थी, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लड़कियों की ग्रोथ जो होती है वो बहुत जल्दी हो जाती है और पंद्रह सोलह साल की उम्र में ही लड़कियाँ काफ़ी बड़ी नज़र आनी शुरू हो जाती हैं और यही होता है इस लड़की के साथ। अब इस लड़की, इसके घर की बनावट, रवीश के घर की बनावट कुछ इस तरह की, की थी। इसके घर की जो चौड़ाई थी वो लगभग सोलह, पंद्रह सोलह फीट के आसपास थी और ये घर बिल्कुल सपाट लंबा था, यानी स्टार्टिंग से लेके एंड तक बिल्कुल सपाट था, लंबा था। इसमें क्या होता था, जो लोग होते थे, जो उसके फ्रेंड आते, वो बीच वाले कमरे में पार्टी करते, आगे वाला कमरा जो होता था वो खाली रहता और पीछे वाला सबसे कमरा वो बेटी का था, उस पर भी लोग नज़र रखते कि बेटी क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है। अब क्या होता है कि जब एक दिन यही सब बात चल रही होती है, जिसके दोस्तों ने इसके रवीश को बात बताना शुरू किया, इसके माइंड को पुश करना शुरू किया, ब्रशअप करना शुरू किया कि क्यों ना अगर तुम अपनी बेटी की हेल्प लेते हो, तुम बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा पैसा कमाओगे और ये बेटी तुम्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा सकती है। इसको किसी डांस के स्टूडियो में डालो, जहाँ पे डांस कंपनीज होती है वहाँ पे डालो, अगर ज़रूरत पड़ी तो बार में भी डाल सकते हो दो तीन घंटे के लिए। हालांकि बात करने का तरीका देखिए कि जब दोस्त बोलते हो कि दो तीन घंटे के लिए ही बार में डालो, लेकिन एक जो इनका सजेशन था कितना नेगेटिव था कि एक बेटी को उसके ही बाप से बोला जा रहा है कि अपनी बेटी को बार में डाल दो और वो लड़की पैसा कमा के तुम्हें बहुत सारा पैसा देगी।
इसका बाप पहले तो अपोज करता है कि नहीं, सही नहीं है, लेकिन धीरे धीरे जब कई सारे दोस्त ये बोलना शुरू करते हैं तो बाप के दिमाग में भी आता है कि दो तीन घंटे में बाहर में भेजने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, मेरी बेटी सोलह साल की है और इसको बहुत ज़्यादा पैसा मिलने वाला है वहाँ से। और फाइनली ये जो सिचुएशन होती है अपनी बेटी के साथ डिस्कस करता है, बेटी ने कम्प्लीटली मना कर दिया। तो दोस्तों ने कहा कि कोई बात नहीं, अब तुम्हारी बेटी को हम लोग ले जा रहे हैं, इसको ज़बरदस्ती इस तरीके से तैयार करेंगे कि रेडी हो जाएगी। बाप जो होता है वो बेवकूफ़ निकला, उसको समझ में नहीं आया कि उसके दगाबाज दोस्तों ने उसके साथ कित, कितनी बड़ी साजिश रच दी है। बाप जो होता है रेडी हो जाता है कि ठीक है, तुम लोग मेरी बेटी को ले जाओ, जैसे मर्जी वैसे करो, लेकिन पैसा मुझे मिलना चाहिए। अब ये प्लानिंग हो जाती है। तीन दिन बाद लड़की अपने घर में सो रही थी। रवीश कुमार ने चुपके से रात को प्लानिंग बनाई, गेट खोल दिया, मेन जो गेट होता है घर का, बड़ा वाला गेट, उसको खोल देता है और अपने दोस्तों को फ़ोन करता है कि मैंने गेट खुला रखा है, तुम लोग को जब आना हो आ सकते हो। चार लोग एक वैन लेके आते हैं, इसकी सोती हुई बेटी का मुंह दबाते हैं, उसको कुछ सुंघा देते हैं, बेहोश हो जाती है और उस लड़की की बेचारी को, मासूम को अपनी वैन में ले जाके डाल देते हैं और उसको वहाँ से लेके चले जाते हैं। बाप को अगले दिन से जो होता है वो लगभग हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये आने शुरू हो जाते हैं। लेकिन बाप को ये लगता है कि मेरी बेटी दो या तीन घंटे के लिए किसी बार में डांस करती है, बाकी के टाइम पे वो अपनी खुशहाल ज़िंदगी जी रही है। उसने अपनी बेटी के साथ इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश नहीं की उसकी बेटी किस सिचुएशन में है, किस हाल में है, और इसका खामियाजा जो होता है वो बहुत बड़ा निकल के सामने आता है। दोस्तों, जब इस घटना की शुरुआत होती है तो जब ये लोग चार लोग उस लड़की को उठा के ले जाते हैं, उस लड़की के साथ इन चार लोगों ने, उसी रवीश कुमार के सगे दोस्तों ने इस लड़की के साथ संबंध बनाए, इसके, इसका शारीरिक शोषण किया, इसका बलात्कार किया और एक बार नहीं कई बार किया। अब ये एक ट्रेंड बन गया। ये लोग तो करते ही करते साथ में अपने लिंक वालों को, अपने जानने वालों को ही बोलते कि तीन हज़ार रुपये दो, ढाई हज़ार रुपये दो और सोलह साल की लड़की तुम्हें हम लोग अवेलेबल करवाएंगे। समाज की जो मानसिकता है इतनी घटिया हो चुकी है कि कम उम्र की लड़कियों पे अट्रैक्शन जो होता है ज़्यादा होता है, आसक्त जो होता है वो लोग ज़्यादा हो जाते हैं। और इसका रिज़ल्ट ये निकला कि इस लड़की के लिए आने वाले ग्राहकों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आठ आठ दस दस ग्राहक, छः छः सात सात ग्राहक डेली बेसिस पे आते। लड़की रोती चिल्लाती, लेकिन मजबूर थी, ये कुछ नहीं कर पाती, क्योंकि इसको जिस कमरे में रखा गया था वो लड़क वो कमरा जो होता था पूरी तरीके से लॉक्ड होता था, चारों तरफ इसकी सराउंडिंग होती थी, सुरक्षा होती थी, सीसीटीवी कैमरे लगे होते थे। और इतनी कड़ी निगरानी के बाद ये लड़की समझ गई थी कि अब इसकी ज़िंदगी शायद इसी माहौल में गुजरने वाली है, शायद एक दो महीने में जब ये मना करेगी तो इसको मार भी दिया जाएगा। अब एक दिन इस लड़की ने दिमाग लगाया। इस लड़की ने सोचा कि जब ये सब चीज़ मुझसे ज़बरदस्ती करवाई जा रही है तो क्यों ना मैं अपने चारों अंकल को बुला के बोल देती हूँ कि मैं ओपनली इस काम को करने के लिए रेडी हूँ, क्योंकि वो चारों लोग इस लड़की को अलग अलग जगह पे अलग अलग व्यापारियों को, अलग अलग नेताओं को भेजना चाहते थे, क्योंकि आजकल ऐसी लड़कियों की डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है।
और होता यही है, इस लड़की ने जाके अपने चारों अंकल को बुलाया, बाप के दोस्तों को, उन चारों दरिंदों से बोलती है कि अंकल जी आप मुझे जो चाहे करना चाहें कर सकते हैं, जो भेजना जहाँ भेजना चाहे भेज सकते हैं, मैं आपके अपोजिट नहीं जाऊँगी, जो आप कहेंगे मैं वही करूँगी। ये सुनते ही वो चारों दरिंदे खुशी से पागल हो उठते हैं। उन्होंने उसी दिन से इस लड़की की सप्लाई करनी शुरू की और मोटा पैसा कमाना शुरू कर दिया। एक दिन जब सप्लाई पर लड़की गई हुई थी, वहाँ से जब वापस आते समय इसने बोला कि मुझे कुछ वॉशरूम की ज़रूरत है, मुझे इस समय रोक दो गाड़ी को, मुझे रास्ते में बहुत ज़्यादा पेट दर्द हो रहा है। और ये लड़की जब वॉशरूम जाती है, वॉशरूम जाने के टाइम ही वहाँ से फ़रार हो जाती है। फ़रार होने के बाद ये नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाती है और अपनी पूरी आप बीती घटना को सुनाती है। जब पुलिस ने इस घटना को सुना, इस घटना को नोटिस किया, तो पुलिस के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। पुलिस ने दबिश देनी शुरू की, इसके चारों जो बाप था उसको अरेस्ट किया, इसके चारों दोस्तों को अरेस्ट किया। और जब ये घटना समाज में आती है, मीडिया में आती है, मीडिया ने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करना शुरू किया। महिला आयोग में घटना पहुंचती है, महिला आयोग ने छापे देना शुरू किया और कोर्ट में जज के सामने ये बोला गया कि जितनी ज़्यादा स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट सज़ा हो सकती है इन चारों दरिंदों को और उसको बाप को देनी चाहिए। और पुलिस ने अपनी चार्जशीट जो है वो फाइल कर दी है। इस ये लड़की नाबालिग थी, इसके साथ हुए अत्याचार की एक एक जो मोमेंट इसका गुजरा है उसकी भरपाई करने के लिए पूरी कोशिश की जा रही है। आशा करता हूँ एक या दो दिन में इसका फाइनल डिसीजन आने वाला है कि उन लोगों के साथ क्या होने वाला है। लेकिन आप सोचिए, जब ये लड़की अब भी निकली है तो अब इस लड़की ने अपने घर पे जाना बंद कर दिया, अपने बाप और उन आदमियों से पूरी तरीके से रिश्ता तोड़ लिया है, पुलिस की निगरानी में है और अब इसने एक ट्रस्ट के साथ, एनजीओ के साथ काम करना शुरू कर दिया है जो कि चाइल्ड सेफ्टी के लिए काम करता है, क्योंकि इसको अपनी ज़िंदगी से बहुत बड़ा सबक मिला है। दोस्तों, आप सोच सकते हैं कि बाप ही क्यों ना हो, लेकिन बाप अगर नालायक है तो बच्चों को बाप पे भी विश्वास नहीं करना चाहिए, उसको अपनी गुजर बसर के लिए एक ऑप्शन तलाशना चाहिए, सरकार से गुहार लगानी चाहिए, पुलिस के पास जाना चाहिए या फिर अच्छे नेताओं से कांटेक्ट करना चाहिए। तो, तो दोस्तों, आशा करता हूँ आज की ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपके पास ऐसा ही कोई ट्रैफिकिंग का केस हो तो उन बच्चों का जो है सपोर्ट आप ज़रूर कीजिए, उनकी हेल्प ज़रूर कीजिए, क्योंकि ऐसे बच्चों को आपके हेल्प की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मिलते हैं एक ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, नमस्कार।